दर्शकों, दो ग्रहों की युति जब साथ में होती है, यानी एक भाव के अंदर स्थित होते हैं ना जब दो ग्रह, तो प्रभाव तो बदलते ही बदलते हैं। आज बात करेंगे कि सूर्य और चंद्र दोनों बहुत महत्वपूर्ण ग्रह हैं। जब आपकी कुंडली में साथ-साथ कहीं पर बैठते हैं तो आपके जीवन में किन बातों पर ज़्यादा विचार करना बहुत आवश्यक होता है। बहुत सारे विषयों पर प्रभाव पड़ता है, पर सबसे महत्वपूर्ण क्या विषय हैं इस बारे में आज हम विचार करेंगे। परंतु हो सकता है आपकी वो युति हो ही नहीं, या आपकी वो ग्रह किसी और अन्य ग्रह के साथ युति करता हो, तो ऐसी स्थिति में आपको अगर देखना हो तो आप हमारी प्लेलिस्ट पर आ सकते हैं। बहुत सारे ग्रहों की सभी के साथ युति मिलाकर क्या प्रभाव देती है, ऐसी संभावनाओं की वीडियो डाल रखी है, आइएगा ज़रूर। इन सब के डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो अभी आज की वीडियो शुरू करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, जैसा कि मैंने कहा कि सूर्य और चंद्र साथ बैठे हैं तो क्या प्रभाव देंगे। दर्शकों, एक बात देखिए, काल पुरुष की कुंडली के अनुसार सूर्य और चंद्रमा कौन-कौन से घरों के स्वामी हैं? चौथे और पांचवें। अब आप ही देखिए, सूर्य जो हमारे आत्मा के कारक हैं, चंद्रमा जो हमारे मन के कारक हैं, जब ये दोनों साथ में बैठ गए तो सबसे ज्यादा प्रभाव किस पर पड़ेगा? आपकी पर्सनैलिटी पर, यानी आपके व्यक्तित्व पर। एक चंद्रमा जो किसी भी ग्रह के साथ बैठ के प्रभावित तो हो जाते हैं, तो क्या सूर्य जैसे तेज वाले ग्रह के साथ बैठ के आपका मन प्रभावित नहीं होगा? और शास्त्रों में भी ये लिखा है कि किसी एक पार्टिकुलर डिग्री पर अगर ये दोनों साथ बैठ जाएं तो अमावस्या तिथि आती है। मैं कहता हूं कि उस पार्टिकुलर डिग्री पर नहीं है तो भी सूर्य चंद्रमा की युति आपके व्यक्तित्व पर बचपन से ही प्रभाव डालना शुरू कर देती है। किस तरह से? सबसे पहले तो बचपन में आपको शारीरिक कष्ट होगा दर्शकों। और अब आप कहेंगे कि आचार्य जी बचपन का कष्ट हमें क्या पता, अपने माता-पिता से पूछिए, उनके लिए ये कष्ट होगा। वजह कोई नहीं है, वजह ये युति है, परंतु उनको वो कष्ट भोगना था संतान के स्वरूप, इसलिए आपकी कुंडली में सूर्य और चंद्रमा की युति बनी। माता और पिता, पिता क्या हैं? सूर्य। माता क्या है? चंद्रमा। दोनों की युति बनने के कारण आपके शरीर पर प्रभाव आया और माता-पिता को शुरुआत में ही, बचपन में ही, बहुत जल्दी ही आपकी बहुत अधिक सेवा करनी पड़ी। तो ये कष्टप्रद तो होता ही है, पर क्या ऐसा पूरी जिंदगी चलता है? उसके लिए पहले बाल्यावस्था से आगे निकल कर देखते हैं कि जब आपकी यंग एज आती है तो क्या ये सूर्य चंद्र की युति आपके शरीर पर दुष्प्रभाव देती है? दर्शकों, ये आपको बलिष्ठ बनाती है, यंग एज में आके। ऐसा क्यों है? क्योंकि अब आप अपने दिमाग, अपने मन से सोचना शुरू कर देते हैं। सूर्य चंद्र की युति बुद्धिमान बहुत बनाती है। हम हमेशा अपने साथ लेके चलते रहते हैं, अर्थात जो ज्योतिष का थोड़ा बहुत ज्ञान रखते हैं उन्हें हमेशा ही लगता रहता है कि वो तो अमावस्या के आसपास पैदा हुए हैं। अरे मेरे दर्शकगण, एक बात सोचिए, इस दुनिया में परम सत्य क्या है? स्पेस में क्या है? अंधेरा है। अंधेरा परम सत्य है। रोशनी तो हम उसमें जब पैदा करते हैं सूर्य ग्रह के कारण, तो दूसरी जगह परम सत्य रहता है जिसे हम अंधेरा कहते हैं। अगर आप अमावस्या के आसपास पैदा हुए हैं तो इसका मतलब ये है कि आपके मन में, अंतरात्मा में एक सत्य की स्थिति बनी रहती ही है। इस सत्य की लौ को समझना बहुत ज़रूरी है। अर्थात आप मन में हमेशा हर समय सच बोलने में लगे रहते हैं, उसके कारण बहुत कुछ गड़बड़ होती है। कई बार लोग सोचते हैं कि आप बहुत चालाक हैं, लेकिन उन्हें ये पता ही नहीं है कि आप सच बोल रहे हैं। यानी आप ज़्यादा गोलमोल बातें करना नहीं जानते इस युति के कारण। इसलिए मैंने इस भूमिका के साथ आपको समझाया कि अंदरूनी तौर पर अगर आप अपने आप को कभी गलत समझते हैं ना, बिल्कुल मत समझिए, मन के साफ होते हैं, क्योंकि आत्मा का स्वरूप सूर्य आपके साथ है, इसलिए आप मन के साथ होते हैं, यानी कि साफ होते हैं। परंतु दर्शकों, इस बात का आपको बहुत गलत फल भी भोगना पड़ता है। वो इस तरह से होता है कि लोग बचपन से ही आपका एक्सप्लॉयटेशन यानी शोषण करते हैं। देखिए, जब शोषण होता है ना बच्चों का, तो बच्चों को भी नहीं पता होता, और ये आप मुझसे अधिक समझदार हैं कि कहीं ना कहीं वो जो शोषण है वो मानसिक भी होता है और अन्य स्वरूप पर भी होता है। तो अगर किसी के साथ ऐसा घटित हुआ है, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल मत लिखना, नहीं जानना हमें, पर सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूं कि अगर अन्य आपकी संतान का भी सूर्य और चंद्रमा की युति है तो कृपया ध्यान अधिक दीजिए। साथ ही आपको ये कहूँगा कि ये आपकी पढ़ाई लिखाई में बड़ा अच्छा योग बनाते हैं, अर्थात बातें समझ में आती हैं, विद्या ग्रहण करने का मन करता है। शुरुआत में तो आलसी होते हो, परंतु बाद में बड़ा कमाल की बात करते हो, अर्थात पढ़ने में रुचि आती है। ऐसा इसलिए क्योंकि सूर्य जो हैं वो ज्ञान का कारक भी हैं, और सूर्य यानी कि राजा जो बेसिकली बहुत सारी चीज़ों को साथ संभाल कर चलता है, और चंद्रमा जो कि मन, इसका मतलब मन कहीं ना कहीं बहुत कुछ बड़ा करने का मन करता रहता है। लेकिन इस बड़े के लिए एक बात क्लियर करूंगा कि आपको जब भी करियर की शुरुआत करनी हो, तो एकदम से बहुत ज़्यादा पैसा लगा के इन्वेस्ट मत करना, नहीं तो सूर्य चंद्रमा की युति आपको परेशान करेगी। क्यों? क्योंकि ये चंद्रमा की तिथियों की तरह इस युति का फल धीरे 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 बढ़ता है, ठीक है। तो इसी कारण आपको अपनी इन्वेस्टमेंट भी धीरे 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 बढ़ानी है। इसी कारण दर्शकों आपके अंदर एक और अच्छी क्वालिटी आती है जिसे हम कहते हैं मार्केट रिसर्च और एनालिसिस। कहने का मतलब अगर आप जॉब में जाते हैं तो भी अच्छे रिसर्च करते हैं, आप अपना काम करते हैं तो भी अच्छे रिसर्च करते हैं, और पढ़ाई करते हैं तो उसमें भी अच्छे रिसर्च करते हैं। यही कारण है कि कई बार पढ़ाई के अंदर आप जिनको पढ़ाते हैं वो तो बहुत जल्दी क्वालिफाई हो जाते हैं और आपको थोड़ा सा क्वालिफाई होने में दिक्कत होती है। अच्छा, इस बात को अब थोड़ा आगे बढ़ाते हैं कि आपके जो प्रेम संबंध और जीवन साथी हैं उनके साथ आपके व्यक्तित्व पर क्या प्रभाव डालते हैं सूर्य और चंद्र की युति। दर्शकों, उस दिशा में ये युति एक ऐसा प्रभाव डालती है जिसके अंतर्गत, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही बोला, आप अपने मन की सारी बातें सामने वाले को बता देते हैं। तो ऐसी स्थिति में धोखा होने का खतरा बहुत होता है, परंतु एक बड़े कमाल की बात है, आपको धोखा जरा कम मिलता है, बल्कि आपके जो सामने मित्र हैं जिनके साथ आप प्रेम कर रहे हैं या जीवन व्यापन करने की सोच रहे हैं, वो आपको सामान्य तौर पर एक बात कह देते हैं कि हम शायद आपके साथ जीवन नहीं बिता पाएंगे, शायद हम इस प्रेम संबंध को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे, शायद हमारी मित्रता यहीं तक थी। कहने का तात्पर्य, ये जो सूर्य और चंद्र की युति है ना, वो आपको दुखी तो करती है मन से, परंतु स्पष्ट चीजें आपके सामने ले आती है। अच्छा, स्पष्ट चीजों से एक बात और याद आई, जो आपके आसपास के करीबी लोग होते हैं ना, जिन्हें आप मित्र कहते हैं, संबंधी कहते हैं, साथ आने जाने वाले रोजमर्रा की जिंदगी के अंदर, उन सब की सच्चाइयां पता नहीं कैसे आपके सामने आ जाती है। पर आज पता लगा इसके पीछे है सूर्य चंद्र की युति। दर्शकों, आपसे कोई अपना राज छुपा नहीं सकता है, अपने आप आपको उसके बारे में पता लग जाएगा और आप कोई खास एफर्ट भी नहीं करते, और इसी कारण लोग सोचते हैं कि आप बहुत चालाक हैं। लेकिन ध्यान रखना, जो मैंने शुरुआत में कहा, एक सत्य की लौ हमेशा मन में जलती रहती है, इसी कारण कभी-कभी घबरा भी जाते हो, मन में घबराहट आ जाती है कि ये सब जो हो रहा है दुनिया में, यानी हम जिस तरह का जीवन व्यापन कर रहे हैं, हर कभी-कभी कुछ गोलमाल भी कर रहे हैं, क्या ये सही है? ये करना इतना आवश्यक है? इस तरह के प्रश्न आप इसलिए अपने आप से पूछ रहे हैं क्योंकि सूर्य चंद्रमा से मिलके सूर्य का जो प्रभाव है वो भी तो आप पर पड़ेगा ना, यानी आत्मा से प्रश्न पूछना। अर्थात आप समझ पा रहे हैं दर्शकों, ये पूरी कहानी ही आपके व्यक्तित्व की है। हर पल मन और आत्मा के साथ एक युद्ध चलता रहता है।
कभी अपनी बात कह पाते हो किसी को, कभी नहीं कह पाते। कभी मन ही मन में ये डर विचार आता रहता है कि सामने वाला कहीं हमें मूर्ख ना समझे, जबकि आप बुद्धिमान हैं, क्वालिफाइड हैं, अर्निंग अच्छी कर रहे हैं, फिर भी मन में ऐसी शंकाएं आती रहती हैं कि सामने वाला क्या सोचेगा हमारे बारे में, कि हम ऐसे ऐसे प्रश्न सोचते हैं अपने मन में। घबराइए नहीं, आपकी ये सोच विचार करने की जो शक्ति है ना, यही आपकी ताकत है। इसलिए कह रहा हूं कि अब इस बातों को छोड़ दीजिए। ये सूर्य चंद्र की युति अंततः आपको बुद्धिमानी और धन से संबंधित अच्छा लाभ देगी। सिर्फ और सिर्फ रिश्तों में, प्रेम में आपको नुकसान दे सकती है और बीच-बीच में उम्र के कई पड़ाव पर आपको सेहत से संबंधित दिक्कत दे सकती है। लेकिन फिर एक बात बताऊंगा, जब कभी भी सेहत से संबंधित दिक्कत आएगी उसकी रिकवरी भी बहुत फास्ट होगी। यानी कई लोगों को तो पता भी नहीं होगा कि आप बीमार पड़े थे, इतनी जल्दी रिकवर कर जाओगे। तो इसका मतलब ये रहा कि इस युति में कष्ट तो है, पर स्वयं ही उस कष्ट को हल करने की शक्ति भी है, क्योंकि दर्शकों सूर्य से ज़्यादा बलवान क्या है। इसीलिए इस बलवान बात से ध्यान रखना, आपका आत्मबल आपके मन के साथ जुड़ा हुआ है। आपने अगर सोच लिया तो आप अचीव कर लोगे, बशर्ते कि आप ये गलतफहमी मत पाल के रखना कि आप अपने आप में बड़ा कंफ्यूज रहते हैं, जो कि आपको लगता रहता है। ध्यान रखना, इस पूरी वीडियो के पीछे मेरा एक ही मोटिव है कि सूर्य चंद्र की युति को अमावस्या या अमावस्या के समीप मानते हुए आप अपने आप पर ये मानते हैं कि हमारा तो लक ही खत्म हो गया। ऐसा नहीं है दर्शकों। एक बात सोचो, लॉजिकल एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस के साथ सोचो। काल पुरुष की कुंडली जानते हैं आप क्या होती है? काल पुरुष की कुंडली अर्थात जिसके अंदर की हम मेष को ही काल पुरुष की कुंडली मान के चलते हैं, यानी मेष लगन को। उसके अनुसार चौथे घर में चंद्रमा की राशि पड़ी यानी कर्क राशि, और पांचवें घर में कौन सी? सिंह राशि। एक बात सोचो, सामान्य तौर पर राजयोग की परिभाषा क्या है? केंद्र और त्रिकोण का स्वामी कहीं साथ बैठे तो वो राजयोग होता है स्थिति अनुसार। अब यहाँ तो केंद्र और त्रिकोण का स्वामी ही एक हो गया। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा, सिंह राशि का स्वामी सूर्य, और आपकी कुंडली में सूर्य और चंद्रमा साथ हैं, तो क्या एक काल पुरुष के अनुसार यानी समय के पुरुष के अनुसार ये राजयोग नहीं है? संभालना आपको है, समझना आपको है, कोई नहीं समझाएगा। आपके आसपास हमेशा एक ब्रह्म जाल बना रहेगा आपको उस भ्रम जाल को अपनी आत्मशक्ति से तोड़ना है। ध्यान रखना मेरी इस बात को। अक्सर कई बार ऐसी बातें कुछ मेरे दर्शकों को फिलोसफिकल लगती हैं, लेकिन जिन पर बीत रही होती है ना, वो ही जानते हैं। तो अगर आप इस संघर्ष व्यक्तित्व से संबंधित जीते आ रहे हैं तो बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको पल पल क्यों ऐसा लगता था, लेकिन कई बार आप खुद उस परेशानी से बाहर आए और दूसरों को भी उस परेशानी से बाहर लेके आए। तो इसलिए दर्शकों, युति बहुत अच्छी है, परंतु बड़ी ही शांत तरीके से चलना पड़ेगा। आपको अपने गुस्से को भी शांत करना है। मन में गुस्सा भरा रहता है आपका हमेशा, और उसके कारण आप कभी-कभी ये सोचते हो कि अगर मैंने सच बोल दिया ना तो बेड़ा गर्क हो जाएगा इस दुनिया का। सही बताऊं, आप जिस तरह से आराम से डिप्लोमेसी के साथ बोलते हो वो ही ठीक है। इसीलिए सूर्य चंद्र की युति को बिल्कुल भी प्रत्यक्ष तौर पर कलयुग में लोगों के सामने प्रेजेंट होने का मतलब नहीं होता, आपको स्वयं पर ही बदलाव करना होगा। अर्थात अगर आप इसका लाभ लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली अपने व्यक्तित्व के लिए चिंतन मनन कीजिए, बस चिंता नहीं। तो दर्शकों, बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना है, उससे आपका और हमारा संबंध बना रहता है। धन्यवाद।